दोस्तों, आम फलों का राजा होने के साथ भारत का राश्ट्रिय फल भी है। कच्चे आम की तासीर ठंडी होती और पक्के हुए आम की तासीर गर्म होती है। आम की लगभग विश्व में 400 से ज़्यादा किसमें पाई जाती है। उन्ही में से कुछ प्रसिद्ध प्रजाति अलफानसो, हिमसागर, दसेहरी, मालदा, लंगरा, केसर, बादामी और नीलम है। आम का वैग्यानिक नाम मेंगिफेरा इंडिका है। दोस्तों अगर बात करें आम के उतपादन की तो आम का उतपादन भारत में सबसे ज़्यादा किया जाता है। इसके अलावा आम का पायदे की तो आम का सेवन अचिशी सेहत के साथ कई शारीरिक समस्याओं को दूर कर। शरीर को स्वस्त में सहायक होता है, आम के साथ-साथ आम के पत्ते और छिलके भी फायदेन्द होते है। आम को हिंदी, मराठी, बंगाली आदी भाशाओं में आम कहा जाता है। इसके आयरन, मैगनीशियम, पोटेशियम, सोडियम, फाइबर और फासफोरस के साथ विटामिन A और विटामिन C की भरपूर मात्रा पाई जाती है। आम को धोकर सीधे सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा आम का जूस, आचार, जैम, केक, आइसक्रीम और आम चून के रूप में किया जा सकता है। साथ ही कच्चे आम का सेवन चटनी और सबजी बना कर किया जा सकता है। तो दोस्तों आए, विस्तार में जाने आम खाने के वीकेमिया रोग होता है। आम में मौजूद विटामिन C, शरीर में आइरन को ग्रहन करने में सहायक होता है जो शरीर में खूल की कमी को पूरा करता है। इसके अलावा आम के फूल भी खून की कमी को पूरा करने में सहायक होते हैं। नंबर टू, कैंसर से बचाव के लिए भी आम का सेवन फायदे मंद होता है। आम में इंटी ऑक्सिडेंट तत्व के साथ पॉलिफेनॉल्स जैसे कई तत्व पाय जाते हैं, जो कोलोन कैंसर, लिूकेमिया और प्रोस्टेट कैंसर के लक्षनों को कम कर कैंसर से बचाव करने में सहायक होते हैं। इसके अलावा आम में इंटी कैंसर गुन भी पाय जाते हैं, जो शरीर में कैंसर कोशिकाओं को पनपने से रोकने में सहायक होते हैं। 3. आंखों के स्वास्थे के लिए भी आम का सेवन फायदेमंद होता है। आम में विटामिन A की भरपूर मात्रा पाई जाती है। विटामिने आंखों के स्वास्थे के लिए प्रमुख घटक के रूप में कारे करता है। जो आंखों की रोशनी को बराने से लेकर आंखों की अन्य समस्यां को दूर करने में सहायक होता है इसके अलावा आम के सेवन से भूक कम लगती है जो अनियमित भूक को नियमित करने में सहायक होती है और मोटापे को कम कर वजन को नियंतरित करने में मदद करती है नमबर फाइव, पाचन स्वास्थे के लिए भी आम का सेवन फायदे मंद होता है आम में लैक्सेटिव यानी, पेट को साफ करने वाला गुन पाया जाता है जो पेट को साफ कर कबज की समस्या दूर करता है इसके अलावा आम में मौजूद फाइबर, पाचन के लिए प्रमुख घटक के रूप में कारे करता है जो पाचन में सुधार कर, पाचन को मजबूत और स्वस्थ रखने में सहायक होता है नमबर सेक्स, रोग प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ाने के लिए भी आम सेवन फायदे मंद है आम में मौजूद विटामिन सी की भरपूर मात्रा पाई जाती है विटामिन सी रोग प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ाने के लिए प्रमुख घटक के रूप में कारे करता है शम्ता कर, रोग प्रतिरोधक शम्ता को बरहाने में मदद करता है। नमबर सेवन, हड्डियों को स्वस्थ और मजबूत बनाए रखने के लिए आम का सेवन फायदेमंद होता है। आम में मौजूद विटामिन A और विटामिन C के साथ कैल्शियम भी पाया जाता है। कैल्शियम हड्डियों के विकास और उनको मजबूत बनाए रखने के लिए प्रमुख घटक के रूप में कारे करता है। इसलिए आम का सेवन हड्डियों को मजबूत वस्वस्थ रखने में सहायख हो सकता है। नमबर एट, मांसिक स्वास्थे के लिए भी आम का सेवन फायदेमंद होता है। आम में ग्लुटामिन एसिद नामक एक तत्व पाया जाता है जो याददाश्थ को बढ़ाने में सहायक होता है। इसलिए कहा जा सकता है कि आम का सेवन मानसिक स्वास्थे के लिए फायदेमंद हो सकता है. No.9 कोलेस्ट्रॉल के स्तर समान्ने रखने के लिए भी आम का सेवन फायदेमंद होता है. आम में भरपूर मात्रा में न्यूट्रास्योटिकल बीमारी की रोप्थाम एवं उप चार वाला गुन पाया जाता है जो कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में सहायक होता है. इसके अलावा आम का सेवन शरीर में एच डेल अच्छा कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने में सहायक होता है जो हर्दे स्वास्थे के लिए भी फायदेमंद होता है. No.10 मधुमेह रोगियों के लिए आम का सेवन फायदेमंद होता है. सही मात्रा में आम का सेवन मधुमेह रोगियों के लिए फायदेमंद हो सकता है क्योंकि आम और आम के छिलके की अर्ख में इंटी डायबिटीज कुन पाए जाते हैं जो रक्त में मौझूद शुगर के स्तर को कम करने में सहायक होते है. इसके अलावा आम का सेवन टायबिटीज रोगियों के लिए ज्यादा फायदेमंद होता है. गर्भावस्था के दौरान गर्भवती महिलाओं के लिए आम का सेवन फायदेमंद होता है. आम में मौझूद विटामिन A और विटामिन C के साथ कई ऐसे पोशक तत्व पाये जाते हैं जो गर्भावस्था के दौरान गर्भवती महिलाओं में होने वाली कमजोरी को दूर कर उसे स्वस्थ रखने में सहायक होते हैं. 12. किड्नी स्टोन की समस्या से परेशान लोगों के लिए भी आम का सेवन फायदेमंद होता है. आम में करी पोशक तत्वों के साथ विटामिन B6 की भी भरपूर मात्रा पाई जाती है. एक शोध के अनुसार विटामिन B6 किड्नी स्टोन को कम करने में सहायक होता है. प्रोटेक्टिव यानी लिवर को नुकसान से बचने वाले गुन पाए जाते हैं जो लिवर को स्वस्थ रखने में सहायक होते हैं. इसलिए कहा जा सकता है कि लिवर को स्वस्थ रखने के लिए आम का सेवन फायदेमंद हो सकता है. गर्मी के प्रभाव से बचाव के लिए भी आम का सेवन फाइदेमंद होता है। गर्मियों में आम के जूस का सेवन शरीर को हाइडरेट कर शरीर को ताजगी प्रदान करने में सहायक होता है। इसके अलावा आम का सेवन गर्मी के प्रकोप से बचाने के साथ गर्मियों में लगने वाली लूसे भी बचता है। इसल उच्रक्तचाप, हरदय के जोखिम को बढ़ाने के साथ कई शारीरिक समस्याओं के खत्रे को भी बढ़ा सकता है। इन सभी समस्याओं से बचने के लिए आम का सेवन फायदे मंद होता है। ये उच्रक्तचाप को कम करने में सहायक होता है। नमबर सिक्स्टीन, अलसर के साथ पेट से जुरी अन्य समस्याओं को दूर करने के लिए आम का सेवन फायदे मंद होता है। क्योंकि आम में मौजूद इन टी अलसर गुन पाए जाते हैं जो अलसर से बचाफ करने के साथ पेट से जुरी अन्य समस्याओं को दूर करने में सह नमबर 17 तोचा के लिए भी आम का सेवन फायदे मंद होता है। आम का सेवन बालों के स्वास्थे के लिए भी फायदे मंद होता है। जानकारी मिली होगी। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। निवाद और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सबसक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू